मा शक्त मेरे लिए बस एक धुंदली सी याद है मैं और मेरे भाई हम मिट्टी के धेर में खेला करते थे और हमारी मा हमारे लिए खाना लेने जाया करती थी कई बार घंटों बीच जाते थे वो नहीं लोटती थी और जब लोटती थी, तो मुँ में मिटी में सना हुआ खाना होता था मैं कई बार मुँ बनाता था, मुझे वो बद्बू करता हुआ खाना पसंद नहीं था पर मा मुझे समझाती थी, और कहती थी कि पेट की आग के सामने स्वाध हार ही जाता है मुझे उसकी बाते कभी समझ नहीं आई, लेकिन एक दिन उसकी कही हर एक बात समझ में आ गई क्योंकि उस रोज मेरी माँ खाना लेने तो गई, लेकिन वापस लोट कर नहीं है मुझे आज तक नहीं पता कि वो क्यों नहीं आई लेकिन उस रात हम तीनों भाई पूरी रात नहीं सोए हम उसका इंतजार करते रहे इतनी भीसर सर्दी में उसके शरीर की गर्मी ही तो हमारा कमबल होती थी उसके ना आने से हम रात बठी ठुटते रहे हम उस पूरी रात उसे पुकार-पुकार कर खूप रुए अगले दिन जब हमारा सब्र जवाब दे गया हम खुद उस मिट्टी के धेर से निकल कर खाना ढूणने चले लेकिन हमें नहीं पता था कि माँ खाना कहां से लाती है तभी मुझे एक भीनी सी खुश्पू पास में सडक पर लगे डिब्बे से आई हम तीनों भाई उसके पास पहुँचे हम डिब्बे को गिराने ही वाले थे कि पास खड़े एक इनसान ने हम पर धेले से वार किया हम डर कर वहाँ से भाग खड़े हुए उस बात को एक हफता हो गया है और हमें खाने के नाम पर बस इनसानों के फेके हुए धेले ही मिले है रोज शाम ढलते ही इस सर्दी में मेरी मा के जिस्म की गर्मी मुझे याद आती है ऐसा लगता है जैसे वो सामने से दोड़ती हुए आएगी और उसके मुँ में वही बदबुदार मिटी में सना स्वादिष्ट खाना होगा भूक और ठंड से बिलगते हम तीनों भाई ऐसे ही एक रात अपनी मा को याद कर रहे थे कि अचानक से किसी ने हमारे उपर एक कंबल डाला हमें लगा मा आ गई लेकिन कुछी समय में हमारी खुशी फुर हो गई क्योंकि वो तो एक इनसान था हम दर के सहम गए हमें डरा हुआ देख वो इनसान बोला डरो नहीं मुझे तुमारी मा नहीं बेजा है लो ये खाना खा लो हम चिलाए हमारी मा कहा है हमें उसकी याद आती है इस पर वो इनसान बोला कि तुम लोग सिर्फ मा ही नहीं पूरे परिवार के हगदार हो और जल्द ही तुम लोगों को पूरा परिवार मिलेगा ऐसा कहकर वो हमें अपने साथ एक जगा ले गया जहां मेरे जैसे और भी जानवर है इस जगा को पीपल फाम कहते हैं यहां के लोग मुझे बहुत प्यार करते हैं बिलकुल मेरी मा की तरह जैसे जैसे मैं बड़ा हूँ मुझे समझ आ गया है कि मेरी मा नहीं आएगी लेकिन यहां सब लोग कहते हैं कि हमें जल्दी ही एक परिवार मिलेगा जैस जब है जाम कहते हैं वाहर वोग मेरी मा, र कहते हैं मैं आपां टल्दी कि में आपाश कपित व।वाचस, मुझे जैसे घृ वकफेश्वाद समे रुझे